Hello guys, welcome back to my YouTube channel UP vlogger Jasmine. Friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं हरी मिर्च और नींबू का अचार बनाऊंगी और आपके साथ भी रेसिपी शेयर करूंगी। आपने हरी मिर्च का अचार तो खाया होगा, भरवा हरी मिर्च बहुत तरीके से अचार खाया होगा मिर्च का, लेकिन ये जो मैंने नींबू मिक्स करा है, इसका मिक्स नींबू और हरी मिर्च का अचार मिक्स जब बनता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है, बिल्कुल ही थोड़ा अलग लगता है। और आप देख सकते हैं, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसको दाल चावल से खाएं, रोटी से खाएं, अच्छा लगता है ये। तो मैंने डेढ़ सौ ग्राम हरी मिर्च लिया था और इसको मैंने पहले अच्छे से वॉश किया और वॉश करके इसको मैंने कॉटन के कपड़े में सुखाया था क्योंकि पानी ना लगा हो मिर्च में। तो मैंने पहले इसको दो से तीन पानी हरी मिर्च को अच्छे से वॉश किया था, फिर कॉटन के कपड़े से सुखाया और अब मैंने इस तरह पीसेस एक मिर्च में दो या तीन पीसेस कर लिए हैं, आप देख सकते हैं। और साइड साइड का निकालना है, मैं साइड साइड का निकाल दिया है। हाथ से मैं इसलिए नहीं कट कर रही हूँ क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा मिर्च लगती है हाथ में, तो मैंने प्लेट में ही काट लिया है। और मैंने दो साबुत लहसुन लिया था और उसके छिलके उतार लिया मैंने और आधा लहसुन मैं इसको क्रैश करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं कूटना तो इसको मैं क्रैश ही करूँगी और आधा मैं ऐसे साबुत ही डालूँगी लहसुन की कलियाँ। लहसुन इसलिए बहुत ज़्यादा क्रैश नहीं करना क्योंकि फिर मतलब टेस्ट ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, फिर लहसुन लहसुन ही लगेगा, इसलिए मैं इसको सिर्फ क्रैश कर रही हूँ बस। आप देख सकते हैं। और मैंने चार नींबू लिया है और इसको नींबू को भी वॉश किया है मैंने और इसको भी कॉटन के कपड़े से सुखाया है। हरी मिर्च को मैंने काट लिया है और लहसुन को थोड़ा सा बचा लिया था, थोड़ा सा क्रैश कर लिया। और मैंने ली है तीन से चार, चार से पाँच इंच अदरक है जो मैं लंबे लंबे पीसेस में कट करूँगी और चार नींबू है। गाइस, एक बात का ध्यान रखना है कि पानी ना हो, ना लहसुन में हो, ना नींबू में हो, ना हरी मिर्च में हो, क्योंकि पानी से ये ख़राब हो जाएगा जल्दी। और पानी नहीं लगेगा तो आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, जब भी खाएंगे आपको हरी मिर्च का टेस्ट पूरा ही हर, आ, मिलेगा।
नींबू को भी मैंने एक नींबू में चार चार पीसेस कर लिए हैं और इसके बीज भी निकाल दिया है बीज का। और अदरक जैसे मैंने आपसे कहा था तो मैंने लंबे लंबे पीसेस में पतले पतले कट किए हैं। अदरक को इससे ज़्यादा बारीक नहीं करना, ना इसे ज़्यादा छोटे पीसेस में करना है। और नींबू के भी मैंने, आप देख सकते हैं मैंने सारे सीड्स निकाल लिए हैं। और मैं इसको, इस नींबू को बिल्कुल ही निचोड़ दूँगी, इसका रस बिल्कुल निकाल लूँगी और इसको नींबू को हटा दूँगी। और फिर हल्का हल्का सा रस निचोड़ना है कि मतलब नींबू का रस बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ना है। तो मैं इसके बस हल्का हल्का सा निकाल रही हूँ रस इसमें से, क्योंकि नमक, जो मैं नमक और मसाले डालूँगी वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें नींबू में भी। सारे मैं बस रस निचोड़ लूँगी हल्का हल्का सा। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ा है मैंने, बस हल्का सा। तो मैंने हल्दी लिया है एक चम्मच, हल्दी पाउडर है ये। और ये है अचार का मसाला जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। तीन चम्मच मैंने अचार का मसाला लिया है और एक चम्मच हल्दी पाउडर है। और नमक ऐड किया है मैंने। गाइस मिर्च और मसाला मसाला में तो सॉरी अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो मैंने दो चम्मच नमक ऐड किया है इसमें। और छोटी कलछी है तो कलछी है मैं इसे ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल में ही बनेगा ये अचार।
मिर्च का अचार ऑयल में अगर पानी नहीं लगेगा, ऑयल में ही बना, बनेगा तो टिकाऊ रहता है फिर। आप इसको दो से तीन, चार महीने तक खा सकते हैं। दो कलछी मैंने तेल ऐड किया है, सरसों का तेल है, और मैं इन्हें अच्छे से मिक्स करूँगी। मैंने इन्हें अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कुछ नहीं करना, इसको बर्नी में भरना है और भर के ऐसे ही रख देना, इसको धूप भी नहीं दिखाना। और जो है चाहे इसको फ्रिज में रख दें आप, चाहे आप, चाहे बाहर रख दें, ये ख़राब नहीं होगा। और आप जब भी खाएंगे इसको आपको पूरा टेस्ट लगेगा हरी मिर्च और नींबू का। बहुत ही अच्छा अचार बनता है और बहुत ही अच्छा अचार लगता है। आपका अगर खाना खाने का नहीं मन हो रहा है, आप खाने के साथ अगर अचार लेंगे तो आपका टेस्ट दोगुना हो जाएगा और बहुत अच्छा लगेगा आपको। गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको हरी मिर्च और नींबू का अचार कैसे लगा। और thanks for watching my video. आप मेरी वीडियो पूरा देखिएगा और मैं किसी दिन अचार के, अचार का मसाला की भी रेसिपी मैं आपसे शेयर करूँगी।